इस video में हम बात करने वाले हैं, अगर आपका खाता SBI यानी कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में है और आप एफडी करना चाहते हैं तो ये काम आप अपने ही मोबाइल से कर सकते हैं। तो चलिए जान लेते हैं किस तरीके से अपने मोबाइल से ये काम हम कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको योनो एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। मैंने यहाँ पर ओपन कर लिया है और इसमें मैं पहले ही रजिस्ट्रेशन कर चुका हूँ, तो मैं यहाँ पर सिर्फ अपना एम पिन डालूंगा और मैं यहाँ पर लॉगिन कर जाऊँगा, ठीक है। तो जैसे कि मैं यहाँ पर लॉगिन हो चुका हूँ। अकाउंट पर हम सिंपली क्लिक करेंगे, आपका यहाँ पर बैलेंस शो हो जाएगा और आप इस डिपॉजिट पे सिंपली क्लिक करेंगे और यहाँ मिल जाएगा क्रेडिट नाउ, ठीक है। इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। तो चलिए मैं इस पर सिंपली क्लिक कर देता हूँ। आपकी एफडी देखने को मिल जाएंगी, इसी पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। अब आप कितने की एफडी करना चाहते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पर एंटर कर देता हूँ अमाउंट एक चालीस, ठीक है, यानी कि एक लाख चालीस हज़ार। तो मैं यहाँ पर एक लाख चालीस हज़ार की एफडी करके आपको दिखाने वाला हूँ। उसके बाद में नेक्स्ट पर हम सिंपली क्लिक करेंगे। कितने दिन की आप करना चाहते हैं, जैसे कि 400 डे की। 400 डे में आपको इंटरेस्ट रेट सबसे अधिक मिलता है, हाई। अगर आप देखना चाहते हैं तो इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में आप यहाँ पर देख सकते हैं जो सबसे इंटरेस्ट रेट है, जो ब्याज है वो किस पर है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं 400 डे वाली पर, ठीक है, यानी कि 7.10। तो हम इसी को सिलेक्ट कर लेते हैं। अगर आप कर रहे हैं तो आप भी इसी को ही सिलेक्ट कीजिएगा, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट पर हम सिंपली क्लिक करेंगे। आप जो इसका ब्याज है यानी कि इंटरेस्ट रेट है वो कब लेना चाहते हैं, जैसे कि मैच्योरिटी यानी कि जो आपकी अमाउंट है जो Fixed deposit कर रहे हैं वो और जो इंटरेस्ट रेट है वो हमें दोनों ही साथ में चाहिए, तो हम मैच्योरिटी को सिलेक्ट करेंगे। नेक्स्ट पर हम सिंपली क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप सिलेक्ट कर लीजिएगा क्रेडिट टू अकाउंट, ठीक है। जिस दिन आपकी एफडी कंप्लीट होगी, जो आपका इंटरेस्ट रेट है, जो आपका अमाउंट है, डायरेक्ट आपके बैंक खाते में आ जाएगा। नेक्स्ट पर आपको सिंपली क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पर डिटेल चेक कर लेना है अच्छी तरीके से एक बार, और आपको टर्म एंड कंडीशंस को यहाँ पर एक्सेप्ट करना है, कंफर्म कर लेना है। अब जो आपकी एफडी है वो समझो यहाँ पर हो चुकी है, कंग्रेचुलेसन। यहाँ पर आपको ओके का ऑप्शन मिल गया है, सिंपली आपको ओके कर देना है। फिर से आपको यहाँ पर ओके कर देना है। ओके करने के बाद में फिर से आपको यहाँ पर क्लिक करना है और अपनी एफडी को यहाँ पर ओपन करेंगे और आप सारी डिटेल्स यहाँ पर चेक कर सकते हैं, ठीक है। यहीं से ही आप क्लोज भी कर सकते हैं। नीचे आपको ऑप्शन देखने को मिल रहा है, ऊपर डाउनलोडिंग पर आप सिंपली क्लिक करेंगे, पीडीएफ फाइल में इसे आप डाउनलोड कर लेंगे, ठीक है। आप यहाँ पर पासवर्ड देख सकते हैं, जो डेट ऑफ बर्थ है वो आगे की आपकी होनी चाहिए, एट द रेट और आपके 4 अंक मोबाइल के पीछे के, ठीक है। तो चलिए हम ये हमारा पासवर्ड है, हम यहाँ से इसे ओके कर देते हैं। ओके करने के बाद हम बैक करेंगे और सिंपली हम अपने मोबाइल की फ़ाइल में जाएंगे, ठीक है। तो हम फाइल मैनेजर को यहाँ पर ओपन कर लेंगे। किधर गई हमारी फाइल, ये है, ठीक है। तो चलिए हम इसे ओपन कर लेते हैं। डाउनलोडिंग पे सिंपली हम क्लिक करेंगे।
और आप यहाँ पर पीडीएफ फाइल पर सिंपली क्लिक करेंगे, अपना पासवर्ड डालेंगे जो मैंने आपको बताया था, ठीक है। अगर आपको समझ में नहीं आया तो पीछे बैक करके भी आप देख सकते हैं। अपनी पीडीएफ फाइल यहाँ पर ओपन कर लेंगे, सारी डिटेल को आप चेक कर लेंगे, ठीक है। आप इसे प्रिंट भी करा सकते हैं और आप इसे किसी को सेंड भी कर सकते हैं, ठीक है। और आप चाहते हैं ये पासवर्ड हट जाए तो बहुत ईजिली तरीके से आप यहाँ पर कस्टमाइज़ कर सकते हैं और आप एक सादा पीडीएफ फाइल में इसे सेव भी कर सकते हैं, जैसे कि अभी आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। तो इस तरीके से आप नेम को यहाँ पर चेंज कर सकते हैं करना चाहें तो, जैसे कि मैं यहाँ कर देता हूँ पीएस और मैं यहाँ से सेव कर देता हूँ। अब इस पीडीएफ फाइल को आप किसी के पास व्हाट्सएप पर सेंड भी कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको यहाँ पर सेंड करके भी दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। तो चलिए मैं इस पर सिंपली क्लिक करूँगा थ्री डॉट पर। अब मैं यहाँ से शेयर पर सिंपली क्लिक करूँगा, मैं व्हाट्सएप पर जाऊँगा और व्हाट्सएप पर मैं अपने फ्रेंड के लिए के लिए मैं यहाँ पर इसे सेंड भी करके आपको दिखा देता हूँ। तो इस तरीके से आप यहाँ पर एफडी कर सकते हैं। video अच्छी लगी video को लाइक करें, चैनल पर नया है चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट video में।